तो एक बार हम इसको भी ना कम्प्लीट कर लेते हैं फिर ये हमारा मतलब कम्प्लीट हो जाएगा चेप्टर 7 था हमारा औरिजिन ओफ ट्रांजिक्शन्स सोर्स दोक्यूमेंट्स एंड प्रिपेरेशन ओफ वाउचर्स तो देखो इस चेप्टर में क्या है वैसे जप्टर बिल्कुल भी डिफिकल्ट नहीं है बिल्कुल मतलब इजी साही बोलना चाहिए सिंपल जप्टर है माला तो देखो इसमे ना वाउचर्स की बात की गई है सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट्स की बात की गई है यह होते क्या है हम स्टार्टिंग से एक बार दिखते हैं चिप्टर का नाम ही क्या है ओरिजिन ओफ ट्रांजिक्शन्स Origin of Transactions क्या-क्या है हमारे Source Documents and Preparation of Vouchers इस चेप्टर में हमें Source Documents के बारे में पढ़ना है और Vouchers कैसे प्रिपेर किये जाते हैं वो हमें देखना है तो देखो चेप्टर में हमारा क्या है Origin of Transactions देखो हम Accounts जब करते हैं Accountancy में हमारा जो First Step होता है Identification of Transactions कि Transaction हुई क्या है उसको पहले identify करो उसके बाद तो उस Transactions को Record करते हैं Recording हम किस तरीके से करते थे या तो हम Journal Entry पास करते हैं या फिर इसका substitute और क्या होता है हम Subsidory Books बनाते हैं ठीक है ये दोनों ही हमारे Recording वाले Steps होते हैं तो ये जो Journal Entries पास की जाती है ये होता किया है देखो तुम कहीं भी अगर कुछ भी खरीदने जाते हो तो तुमने देखा होगा तुम्हें वहां से तुम्हारी Transaction का एक Proof मिलता होगा कुछ ना कुछ ढवाज़िक रखेता है कुछ इन वॉइस या फर कोई कुछ ना कुछ बिल मतलब कुछ ना कुछ तुम्हें रूर मिलता है उसकी गेंस्ट में ठीaks है तो वह जो हमें उसके अगेंस्ट में मिला है जो हमारी Transaction होह पासमिश में इसके अगेंस्ट में पेमेंट कर दिया है या ये ट्रांजेक्शन में था क्या मतलब हमें उसके अगेंस्ट कोई ना कोई बिल, स्लिप, कुछ ना कुछ जरूर मिलती है तो इस चेप्टर में कुछ उन्हीं चीज़ों की बाते की गए तो देखो जब कोई मान लेते हैं हमारा बिजनस है, हम कोई भी बिजनस कर रहे थे अब हमने किसी परसन को कुछ सेल किया, ठीक है, हमने अपने गुड सेल किये, तो गुड से जब हम सेल करेंगे तो हम सामने वाली पाटी को एक invoice या फिर एक cash memo, ये चीज़े क्या होती है हम अभी देखेंगे, हम उसको कुछ न कुछ उसके against में बना कर देंगे तो तुम्हे क्या लगता है, अगर कोई transaction हुई, तो हमें उस bill की ज़रुरत क्यों पड़ती है हमें उसको क्यो record करना पड़ता है at that time, हमें देखो mainly उसको record इसलिए करना पड़ता है क्योंकि जब हमने sales की है sales के time पर जो बंदा sale कर रहा है वो तो सीधे journal entry record नहीं करेगा, मतलब recording का तरीका वैसे तो journal entry है, लेकिन इसके और इसके बीच में हमें एक कुछ ना कुछ receipt, कुछ bill, कुछ ना generate करना पड़ेगा, जिसको base बनाकर हमारी transactions को record किया जाता है मतलब journal entry हम directly pass कोड़ी न कर देंगे, कि जो बंदा sale कर रहा है, वो साथ साथ journal entry भी pass करता चलेगा, ऐसा तो possible नहीं है तो हम क्या करते हैं, हमारे पास सभी transactions का कुछ ना कुछ evidence होता है, वो evidences के basis पर ही हम आगे का accounting process start करते हैं, तो यह जो evidence है, यहाँ पर इस chapter में उन्हीं ट्रांजिक्शन, उन्हीं चीजों की बात की गई है, origin of transactions, source documents and preparation of vouchers, तो देखो होता क्या है, हमारे पास ना कुछ source documents होते हैं, source documents क्या होते हैं? कोई भी transactions होई है, उसको हमने कहीं उसको record किया है, यह हमने कुछ भी बनाया, जैसे हम मान लेते हैं, cash sales करते हैं, अगर हमने cash में goods से sale किये, अगर हमने cash में goods से sale किये, तो एक cash memo बनाया रहता है, खुदा शायद disturbance आज ख़र में थोड़ा सा काम चल रहा है, लेकना उसका cash memo बनाया जाता है, ठीक है, cash memo क्यों बनाते हैं, जो हमने cash sale किया, तो उसके लिए, मतलब, अब मैं सारी चीज़े वैसे बनाकर तुमें दिखाऊंगी, कि कैसे कैसे हमारी ये चीज़े बनती है, cash memo बनाया जाता है, तो ये टाइप का हमारा source document है, मतलब हम at that time उसका एक format टाइप पर होता है, उसमें हम उसको record कर लेते हैं, कि हमने किस party को sale किया है, कितनी quantity हमने sale की है, या उसमें क्या item है जो हमने sale किया है, उसका amount, उसकी full detail उसमें होती है, ठीक है, तो cash memo एक type का क्या है हमारा source document है, या फिर मैं उसको बोल सकती हूँ, यह हमारा supporting document है, देख हमारे ना दो type के होते हैं mainly document, एक हमारे होते हैं supporting document, और एक हमारे होते है accounting, supporting vouchers मैं बोल सकती हूँ, एक हमारे होते है, accounting vouchers, supporting vouchers हमारे क्या है और accounting, accounting vouchers तो एक तरीके से जैसे जर्नल एंटरी है, रिकॉर्ड करते हैं उनको उस home में बनाया जाते है, लेकिन supporting vouchers हमारे main होते है, मतलब जो यह sales और journal entry के बीच में एक तरीके से कुछ आया है ना तो यह हमारे हाँ पर supporting vouchers होते हैं इनके basis पर ही हम जर्णल एंट्री इसमें transactions को record करना start करते हैं तो जब हमने किसी को cash में goods से sale किये तो हमारा सबसे पहले हमारा इसमें दिया गया है क्या cash memo तो हम cash memo कैसे बनाएंगे देखो cash memo simple क्या है cash memo के बारे में एक तो तुम यह पता होना चाहिए जब हम cash में goods से cash memo बनाते हैं cash memo में देखो क्या क्या होता है अगर मैं simplis को बना के दिखा हूं एक ऐसा full permit हम पार का उपर हम पूण है पहले तो हम अपना नाम लिखेंगे हम इस किसी नाम से YEARS है goal कि mm's coward end Commun कि आ पर अपना नाम लिखेंगे अपना इडर्रास लिखेंगे यह सब चीजे हमारे आप पर होंगी हम किस चीज में डील करते हैं, हम यहाँ पर वो भी लिखेंगे, पूरे डीटेल मतलब हमारी लिखी जाएगी, तो यह फॉर्मेट तुम्हें न, लर्न करने की इतनी ज़रुरत नहीं है, बस तुम्हें पता होना चाहिए कि यह क्या चीज है, यहाँ पर तुम्हारा, तुम देखते होंगे, तुम्हें कहीं से कुछ बिल मिलता है, तो उसमें रेट पर यूनिट भी दिया हुआ होता है, और हमें टोटल अमांट भी इवन होता है, कि टोटल में कितना है, मान लेते हैं, तुमने दो क्वांटिटी पर्चेस की है, तुम्हारा बिजनस मान कर चलते हैं कि तुम पर नीचर में डील कर रहे हो, तुमने दो चेयर सेल की है, तो चेयर का पर चेयर का क्या रेट है, मान लेते हैं, एक चेर फाइव हिंड्रेट रुकीज की यहां पर कितना हो जाएगा और यहां पर कितना हो जाएगा एक तेबल मान देदेख है तुम्हें कर देंगे हमारा गया फोर्टीन यह हमारा क्या है कैश में कैश में में हमारा को नाम लिखा है मतलब नहीं सर्थ अपना डैस्रिप्शन दीया है और और क्या हमने डिटेल दी है जिसको हमने गुड्स की एं उसका नाम कहीं भी नहीं है लास्ट में एक लाइन होती है यहां पर हम अपना नाम फिर से लिख लेते हैं फोर क्या मैंसर्स राज एंड कमपनी ठीक है यहां पर हम अपने साइन करते हैं करने की ज़र्वत नहीं है बस एक बार ना देख लो गोथू कर लो इन चीजों से और कुछ और बनाने जा रही हूं उसमें और इसमें क्या डिफरेंस है वो तुमें तोनों चीज़ें देख कर समझ मैं है बस यह दियान रखो cash memo बनता कब है जब हम goods to sale करते हैं in cash यह तुम्हारे MCQ के लिए काम आएगा cash memo कब prepare किया जाता है जब हम goods to sale करेंगे in cash ठीक है उसके बाद हमारा जो second supporting document की बात की गई है वो बोल गया है invoice या फिर हम इसको बोलते हैं goods to sale किये जाते हैं credit जब हमने उधार में goods to sale कि होते हैं तो हम क्या करते हैं है अपर invoice बना कर देते हैं यारिकिशाने goods cash में sails की होंगे है या फिर किसी ना कीृवां ओंडाइन पेरमेंट किया होगा तो उस case में हम cash memo बनाएगे और अगर हम हमने गुड्स क्रेडिट में सेल की होंगे तो उसकेस में हम इन्वाइस या फिर उसको बिल बोल देंगे वो हम बना कर देंगे देखो इसमें गया था हमने किसको सेल किया है मुझे इस कैश मैमो में उसका नाम लिखने की जुरुत नहीं पड़ी थी बट जब हम गुड्स होती है तो हमारी क्या जर्टल एंट्री पास होती है कैश एकाउंट डेबिट टू सेल सेकांट मतलब हमापर सामने वाली पार्टी का नाम हमारी बुक्स में नहीं आता है तो तुम उसके बेस पर भी इस चीज़ को याद रख सकते हो जब तुम इन्वाइस बनाओगे नही हमारा फइंचर का बिजनेस है उसके बाद हम अपना एड्रस दे देंगे यह तो हो गया हमारा डेस्ट इसमें इधर डेट भी आगा यह देट वगेरा न उपर भी आएगी इसका नंबर भी आएगा हमारा सीक्वेंस चलगा होगा ना जो भी हमारा नंबर चलगा होगा मान अब देखो इसमें ना हमारा बस एक चीज का डिफरेंस आजाएगा कि इसमें एक कॉलम एक रॉब और बनाएंगे और उसमें हम सामने वाली पार्टी का नाम लिखेंगे जिसको हमने गोड से सेल की है क्योंकि हैं पर हम क्रेडिट में सेल कर रहे हैं ना मान लेते हैं उस प पर डिफ्रेंस है यहां पर देना पड़े हैं बसकर को हमारे जो हमारा डेटर है उसका नाम हो रहा है क्यों कि थांसे था ओस्रिप्शन और क्रेंश क्याμक आपन सेघृ सूर्ञा करने अब मद्याने देना कॉत को इसम को वाईंटे थीं हैं और क्या-क्या हमने दिया थरे ठीक है अब मैं पूरा नीचे का बना रही हैं। बाकी का हमारा सब कुछ सेम है बस जिफ्रेंस कहा है यहां पर हमने रिसीवर का नाम भी दिया है क्यों दिया है क्यों ने गुट्स उधार में सेम बनाते हैं जब हम गुड्स उधार में से लो कि इस एक किस हमारी एक सपॉर्णिंग डॉक्युमेंट आमारा होता है विस्ट क्या होता है विस्ट क्या होती है नाम से पता चल रहा है अब मान लेते हैं यह जो हमने उपर इन्वाइस बनाया था इसमें एक गुड्स सेल किये थे किसको अमितेंड कंपनी जिस दिन हमें पैसे देगा उस दिन हम उसको एक रिसेट देंगे कि हमने तुमसे इतने पैसे रिसीव कर लिए उस चीज़ कि हम उसे रिसेट बना गर देंगे तो रिसेट भी एक टाइप का क्या हो गया उस पर्टिकुलर ट्रांजेक्शन का कि गैसे जब छब्छा से बनाइब है इस सिंट इसकी एक कापी हमारे पास पूर गल्रांसे आज्शन की पांड़ोश गए है जब हमारा कस्टोमर हमें क्या कर देता है जब हमारे कस्टोमर ने हमें पैमेंट कर दिया जब हमें पैसे मिल गया है तो हम सामने वाली पाइडी की क्या देते हैं क्या बताऊं मैं बस हमारा मान लेते हैं हमारी हमारा नाम तो सबसे पहले आएगा हम दे रहे हैं तो हम कौन है राज इंड कंपनी हम अपना एड्रेस भी देंगे यह तो उपर वाई लाइन हमारी हर जगा से भी रहेगी इसमें भी हमारा नंबर कौन सा नंबर है रिसीट का डेट कि सबकी सीक्वेंसिंग चलती है रिसीट में प्रॉपर लिखा हुआ होता है कि रिसीट अब हमने लाइन किस तरीके से बनाई है कैसे लिखी है यह हम पर डिमेंट करेगा रिसीट जैसे मैं अगर तुम्हारी बुक में देखती हूं तो मह यहां पर क्या लिख दूँगी फ्रॉम अमिद एंड कमपनी कितना उससे एमाउंट मिला है ठीक है असंब और रुपीज कितना 10,000 का बिल था मान लेते हैं उसने 10,000 पूरा दे दिया तो मैं यहां पर वो अमाउंट लिख दूँगी पूरा कितना मिला है ठीक है किस कितना कितनी उसकी डिटेल अगर हमें चेक से उसने पेमेंट किया है तो उस चेक की पूरी डिटेल लिखी जाएगा, वह जिंस उस डिसेट में सब कुछ लिख जाएगा, कि इस बंदे ने हमें इतना पेमेंट किया है तो तो विद्पय कैश लिखआ जाये ऐगा नापर in cash और और जकेख से पेमेंट क है तो फिर हमें भी यहां पर लिखी जाएगी, waiting detail आएगी उसके check नहीं। ठीक है, तो ये हमारी क्या आख जाती है, ये हमारी idea receipt करते हैं किसी को जब हमें हमारे customers payment कर देते हैं। ठीक है अब मालेते हैं कि पेमेंट उसने जैसे चेक से की थी अब ये चेक हमें बैंक में भी डिपॉजिट करना होगा अब इस चेक को क्या करेंगे बैंक में डिपॉजिट करेंगे तो देखो जब हम इस चेक को बैंक में डिपॉजिट करके आते हैं तो बैंक वाले भी हमें तरीके की receipt देते हैं तुमने अगर कभी bank में check deposit I think तुमने कभी किया नहीं होगा अगर तुम कभी chance पड़े तो तुम देखना bank में check deposit करने के लिए भी slip रखी हुई होती है हमें उस check की पूरी detail उसमें पूरी detail के साथ में बढ़नी होती है कि हमारा कितना amount है check का कितनी डेट का check है कितना जॉसरीas होगा लोती है मतलब एक साथ में एटेच होती है copy वो कॉपी हम अपने पास रख लेते हैं और जो check के साथ slips देनी होती होगे check के शाठ बाल दोइते हैं पे इन स्लिप, पे इन स्लिप क्या चीज है, जब हम चेक को बैंक में डिपॉजिट करके आते हैं, जब हम चेक को बैंक में डिपॉजिट करके आते हैं, तो हमें उसके साथ में एक स्लिप मिलती है, एक काउंटर फॉइल होती है, वो पे इन स्लिप होती है, उसकी मैं पूरी बना कर नहीं दिखा रही हूं वो तो बैंक वालों का ही फॉर्मेट होता है उसमें न मतलब तुम अपनी बुक में ही प्लीज इसको देख लो इसको बनाना थोड़ा सा पॉसिबल नहीं है इतना क्योंकि कि कौन से बैंक में हमने वो चेक जमा किया है क्या कौन सा वह है मतलब पुरा चेक की डिटेल है यह क्या है चेक की डिटेल है इसमें हाँ भेन मैं भी क्लास लेज़ें जोड़ दिए हाँ कि अगरे आप अगरे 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 इसका अगरे इस एक बार यह काउंटर फॉयल प्लीज अपनी बुक से देखो मैं एक मिनिट आती हूं हां तो यह हमारी थी पेइन स्लिप तो पेइन स्लिप में हमें कब मिलती है जब हम बैंक में चेक डिपॉजिट करते हैं तो उसमें दो पार्ट होते हैं एक पार्ट उसका देखो कि जो यह बड़ा वाला पार्ट है ना जिस जो बड़ा वाला कॉलम बना हुआ है यह तो बै आजाता है सब्सक्राइब करते करते हैं इन्हीं के basis पर recording किजाती है accounting नहीं है मतलब यह हमारे हाथ में जो recording कर रहा होता है जो एक content बैठा हुआ है उसको यह सारी चीज़े दे दी जाती है वो इनको base बना कर इनके basis पर computer में अपना recording करना start कर देता है तो actual में हमारे पास starting में यह proof होते हैं ठीक है देखो next page पर अगर तुम देखोगे तो हमें check भी दिया हुआ है थो अधंध्य किस्टोर करने की जरूरत नहीं है हिब चक के बारे में बताया हुआ है ना तो अध्यक किसी ने चैक बुक कर砌 कटा है को अब entendeu मैं तो किसी ने च्थेल देखा है гр तो आज देखना घर पे बोलना गेड़ी नॉट का मतलब होता है कि जब हमें किसी पार्टी को जैसे तुम journal entry पास करते हो उससे समझो तुमने क्योंकि journal entries की हुई है तो उससे तुम्हें जल्दी समझ में आएगा अगर हम किसी का account हमने credit किया हुआ है और हमने उसको फिर बाद में debit किया किसी reason की वजह से जैसे कि मैं हाँ पर अगर एक EXंबल मान लेते हैं, हमने Goods Purchase किये थे . थी करते थे तो क्या इंटरी पास करते हैं? Purchase Account Debierung तो जो भी पायटी है, मान लेते हैं हमने किसी खोडूरा तो अमिटार फोड़ा हम Recently weabout वापस करने पड़ेंगे जब मैं वापस करूंगी तो मुझे क्या करना पड़ेगा हम क्या जर्णल एंट्री पास करेंगे अमित के एकाउंट को डेबिट करेंगे तू परचेज रिटार्न यहीं पास करेंगे हम कि अमित क्याउंट को डेबिट टू परचेज रिटार्न अकाउंट इतने रुपए से वन थाउजन है कि कि के पडेबिक कर नहीं से इसके लिए हमें अमित को हमेर को एक डेबिट करन liner को क्मधंने क्कशब्षक्राघ नहीं करना होगा इसको करना होगा ह् asleep किया हुआ था और उसमें से किसी वजह से हमें उसको उसके जो म तो ऐसे केस में हम सामने वाली पार्टी को क्या issue गरते हैं debit note issue करते हैं तो देखो अगर तुम इसमें कर रहे होंगे तो लिखा हुआ है debit note is made out evidence in that debit has been made to the account of the party named in debit note मतलब हमने उस party को उतनी हम से debit कर दिया है debit क्यों कि है उसका हम reason देते है उसमें proper पर कि किस वजह से यहां पर डेबिट किया है जैसे यहां पर एक्जामपल लिया हुआ है इस सेलर ऑफ गुड्स मेट सब्सक्राइब करेंगे अब किस केस में डेबिट करेगा देखो सेलर के अब चाहिए अब यहां पर तो हमने क्या किया राम को डेबिट किया तु अब इसमें लिखा हुआ है कि हम अब मान लेते हैं यह जो एक्ट्वल में सेल्स हुई थी यह 5000 की जगा यह थी 5500 ठीक है अब हमने जो एंट्री पास कर ली वह 5000 की कर ली जब कि ओरिजनल वेल्यू थी गुड्स थी 5500 तो अब मुझे क्या करना होगा मुझे इसको सही करने के लिए राम को 500 रुपीज से और ड करना पड़ेगा 500 रुपीज से और डेबिट करना पड़ेगा तो यह जो में ओरिजनल ट्रांजिक्शन होने के बाद में उसको दोबारा से 500 रुपीज की डिटेल भेजूंगी क्योंकि मैंने उस ताइम पर उसको कितने का एविदेंस दे दिया होगा 5000 का दे दिया होगा ब उसमें मैं क्या लिखूंगी कि मैंने तुम Además क्यों किया है मैंने तुमको इतने मैं यह जो बता दिये है यानmbar के व्युदा वूश्य ओन प्यूंगी और सालर ब्चेजर के पॉइंट इव समूंझभ है टूध ग्ढट के व्यूंग टिया खरके जबना खंथ्यान गए हां बाद में ऑरिजिनल ट्रांजेक्शन तो हो गई अब हमने बाद में उसको किसी और वज़ा से डेबिट किया है उस पाइटी को तो उस केस में हम सामने वाली पाइटी को डेबिट नॉट इश्यू करेंगे मैं साथ साथ क्रेडिट नॉट भी एक्स्प्लेइन कर देती हूं इ तो उसकेस में हम उसको इश्यू करेंगे क्रेडिट नॉट जैसे कि अगर मैं यहां पर एक्जांपल लूँ सेलर के पॉइंट अव्यू से देखो हमने जब उसको गुड्स सेल किये थे तो क्या एंट्री पास की राम से काउंट डेबिट तो सेल से काउंट अब देखो हैं मुझे राम को क्रेडिट करना पड़ेगा अपने इस केस में मुझे राम को क्या इशू करना पड़ेगा credit not issue करेंगे तो credit not हम कभि इस्जी करते हैं जब हमने उस party को credit किया है किसी भी रीजन की वज़ा से हूं सकते है तो credit किया है अगर हमने उस case में हम उसको credit not issue करेंगे with reason हम उसमें बताएंगे कि हम क्यूं तुमें credit not issue करते हैं ठीक है अब आप देखो जलिजएंगा कैसे यही बता कर दिए यह हमने तुम्हें इतने amount से credit कर दिया तो अगर मैं debit note बना रही हूं तो एक छोटा सा उसका मैं format की अगर बात करूं debit note की किसकी? debit note के format की तो debit note में हमारा क्या होगा? ये format learn नहीं करने की जरूए तो तुम्हें ये ध्यान रखना हम अपना नाम लिखेंगे जो भी हमारा नाम है हमारा नाम हम लेकर चल रहे थे Raj and Company अपना हम address भी दे देंगे ठीक है? ये तो और हरे एक उसमें है ही हम भी उसमें लिखेंगे की क्या हम कर रहे हैं? हम debit note बना रहे हैं debit note का मतलब ही सीधे-सीधे क्या है मतलब उसका नाम आजाएगा पहले तो फिर इसमें हम नीचे reason बताएंगे for क्या goods return या जो भी था goods defective थे तो इसलिए हमने वो किया था अब देखो जो हम सामय वाली party को goods अगर return कर रहे हैं तो return करने के लिए भी एक चलान बगेरा बनाया जाता है कितने amount के हमने goods return किया है यहाँ पर उसका amount आ जाएगा माल लेते हैं हमारा उपर हमने debit वाले में कितना लिया था amount 1000 लिया था ना यहाँ पर यह 1000 के goods हमने वापस किये थे तो हमने यहाँ पर कितना रुपे लिख देंगे कितने रुपे के goods वापस किये है बन था होने लिए कहने का मतलब यह है यह आपर हम बताइंगे हम डेबिट नौट बना रहे हैं डेबिट नौट का मतलब क्या है कि हमने तुम्हें इतनी अमाउंस से डेबिट कर लिजगा है कि वह लगे सबसे पहले हमने देखा था कैश में हम कब बनाते थे हुआ है जब हमने गुड्स सेल की है इन कैश गुड्स इन कैश ठीक है उसके बाद हमने देखा इन्वाइस इंवाइस मुड्स अंकश्व क करेडिट दॉसमें पार्टी का नाम दिखाब यह नान हमने देखा जिस जब हमें कस्टोमर सब्सक्राठर मिल जाती है यहार 시 तो उसके में रिखा यह चाहे जो कि बेंक में डिपॉजिट किया उगा तो उसके मैं निद्व के लिखेंगें जब हम उसके बाद में रचेक के बारे में में ने गी एक के पीघए ज़ुक भी क्या एक तरीके से बैंक से जो चेक्बूक मिलती है बहुत हमारे साइन होते हैं ठीक है चेक हमारा मींडी उसके बाद हमें देखा डेबित नौट को कि यहां पर हम पाटी को प्रेडिट करते हैं तो में क्रेडिट नॉट इसु करना पड़ता है उसमें हम वीजन लिखते हैं कि क्यों हम तुम्हें क्रेडिट करने हैं ठीक है तो यह सारे हमें क्याते हैं supporting documents, supporting vouchers, ठीक है इसके बाद में हमारे आजाते हैं अगर तुम अपने chapter में देखते हो तो यहां तो घर लिखा हुआ ही अलग तरीके से है मतलब यहां पर इनको तो बोला गया था जो हमने अभी तक देखे हैं यह supporting documents बोले गए थे अगर मैं vouchers की बात करती हूं तो यह supporting documents भी एक तरीक है कि vouchers ही थे supporting vouchers भी हम इनको बोल देते हैं तो मैंने बताया vouchers हमारे दो टाइप के लिखते हैं एक supporting vouchers जो हमने अभी तक पढ़े वो सारे supporting vouchers हैं ठीक है और एक हमारे होते है accounting vouchers supporting vouchers जो हम अभी तक देखके आए थे seven हम तो supporting vouchers क्या होते हैं एक तरीके से source document भी यह लाए जाते हैं इनको हम सोर्स क्योंकि हमारी ट्रांजिक्शन का जो सोर्स हा मतलब हमने उसको क्यों हो उसमें record किया अंगें वहीं तो में जो मैं प्रूफ है हमारीistan ऑखे क्या है किए हमारी द्रांजिक्शन का प्रामरी एक इविडेंस यही सबसे पहले हमने जो रिकॉर्ड किया वस्ट्रांजिक्शन को फो इस तरीके से record किया है supporting vouchers ही हमारी transition का main proof है main evidence हमारा क्या है supporting voucher इनको मैं supporting vouchers volume source document volume source voucher volume कि उसके बाद जो हमारे हमारे हाँ पर डिये गए आप हैं फूर्त करते हैं अब देख सेना यह दो तरीके होते हैं इस प्रोप की वाला सिर्ट किया हुआ है जरनल एंट्री होमें आती है तो एकाउंटिंग वाउचर बनाये गए दिए वाउच में इस को लिए है तो देखो कैस्का इचाउंटिंग बांतर थेल में अगर बताऊं मेली दिकों यह एकाउंटिंग वाउच रहां इनको कौन बनाता हैं एकाउंटेंट खुद बनाता है उन बनाता है इनको एकाउंटेंट बनाता है और जो यह सपोर्डिंग वाउचर से मेंली यह कब बनाए जाते हैं इनको एकाउंटेंट नहीं बनाएगा सपोर्डिंग वाउचर कोन बनाएगा जब ट्रांजिक्शन हुई थी एक टाइम मान लेते हैं मैं ड्रांजेक्शन कर रहे थी मैं गुड सेट करने के लिए शॉप के ऊपर मैं बैठी हुई हूई तो मैं उस टाइम पर जो शॉप की पर हमें एक बिल देता है न वह जो उस टाइम पर बिल दिया गया है वह एकउंट नहीं था एकउंट तो कोई और बंदा होगा supporting voucher at that time बनाए जाते हैं जब वो transaction actual में हुई थी, तो वहाँ पर जो भी बंदा वैठा हुआ था, वो हमारा क्या बना रहा है, source document बना कर चलिए मतलब supporting voucher वो बंदा बना रहा है, तो मैं हाँ आपर कोई particular नाम नहीं लिख सकती, बट starting में जब transaction हुई, तो सबसे पहले हमारे supporting vouchers बने, उसके बाद हमारे accounting vouchers बनाए जाते हैं यह जो accounting vouchers actual में बताऊं बनाए जाते हैं, तो यह extra काम ही हो जाता है, क्योंकि इसके बाद में फिर journal entry करनी होती है, तो journal entry accounting vouchers के बे, accountant पहले accounting voucher बनाएगा source document की help से, then वो journal entry बास करेगा, समझे जो मतलब उसका double काम हो जाता है, कहीं starting में अगर देखें तो accounting vouchers में देखो क्या होता है, जो यह source document है यह सब उसके हाथ में होते हैं, पहले से, जो यह पीछे से हमें मिले हैं हमें recording करने के लिए मिलेंगे मान लेते हैं, मैं account end होगा, मुझे मेरे जो main business का main head होगा, या जो भी मतलब इन सब चीजों से deal कर रहा होगा, वो मुझे सारे source document देदेगा, कि यह transaction आज पूरे दिन में इतनी transactions होई हैं, और यह इनके सारे proof हैं, अब इनको तुम record कर लो, तो उनसे में क्या करूँगी, पहले accounting vouchers बनाओंगी, अब accounting voucher भी हमारे दो तरीके क्या होँगे, cash vouchers होँगे और non cash vouchers होँगे, cash voucher में देखो में इनली क्या होता है जब हमें किसी से cash में पैसा मिल जाता है या हमने किसी को cash में payment किया है या check में, इसमें cash includes online payment also, check also मतलब payment हो गई है, हमें बस उस बात से मतलब है उसका mode क्या है, हमें उससे मतलब नहीं है चाहे वो पैसा cash में मिला है, या हमने cash में pay किया है चाहे वो पैसा हमें check से मिला है या वो पैसा चाहे किसी ने हमारे account में online transfer किया है उस case में हमारा क्या बनाया जाता है? cash voucher बनाया जाता है. ठीक है? यानि कि हमें cash, check या online किसी भी तरीके से हमें पैसा मिला है. पैसा मिला है या तो हमें पैसा receive हुआ है या फिर हमने किसी को payment किया है. मतलब transaction in cash या check हुई है. ठीक है? बैंक से हुई है transaction या फिर cash में हुई है. तो उस case में हम cash voucher बनाएंगे. इसके अलावा बाकी की जितने भी हैं वो समय हमारे non cash voucher में आ जाते हैं. ठीक है? इसके अलावा जितनी भी बाकी की transactions होंगी वो समय हमारी non cash vouchers में आ जाते हैं. अब देखो होगा क्या है यहाँ पर? इसमें भी ना अगर मैं बात करती हूँ यहाँ पर cash vouchers की. देखो mix up मत करना चीज़े. जो हमने अभी तक देखे थे वो सब हमारे supporting documents थी. अब हम accounting vouchers की बात करें हैं. जिसके उपर तुमारी book में कुछ questions भी given हैं accounting voucher बना कर दिखाओ. तो यह तुम्हें थोड़ा बनाने आने चाहिए. तो यहाँ पर मैं इसलिए थोड़ा से इनको detail में बताती हूँ. अब देखो जो यह cash voucher है ना. इसके अंदर भी हमें दो चीज़े दिये हुई हैं. एक हमें दिया हुए है credit voucher. अब देखो यह क्यों दिये गए होगे. यह तुम्हें ना concept समझोगे तो mix-up नहीं होगे. cash voucher के अंदर की बात कर दिये हुए हुए. एक तो इसमें बताया गया credit voucher. एक हमें बताया गया इसमें debit voucher. अब देखो यह जो cash voucher है. अगर मैं इसमें बात करते हूँ credit voucher भी. तो तुम किसी भी party को credit कब करते हो? या कोई और account तुम कब credit करते हो? देखो credit voucher कब बनाना होगा? अगर मुझे cash receive हुआ है. मान लेते हैं मुझे cash receive हुआ है. तो मैं क्या entry pass करते हूँ? cash account debit. तुम जिससे भी हमें receive हुआ है. तुम राम से काउंट. हम ये entry pass करते हैं, नॉर्मली. ये में journal है. ये तो हमारी journal entry है. ये voucher नहीं है इधे अंदर ना. या फिर एक और में transaction ले लेती हूँ. cash account debit. तुम से एकाउंट दिया. तो मैंने goods से sale कर दिये in cash. उस case में भी हमारा ये होगा. तो देखो credit voucher हम कब बनाएंगे? जब हमारा, जब हमने cash account को debit किया होगा. मतलब हमें cash receive हुआ होगा. तो हम cash debit करते हैं. और उसके बदले में credit क्या होता है? अगर हमने goods से sale किये थे, तो उस time sales account credit हो जाता है. क्या हमने goods अगर credit में sale किये थे, और बाद में हमने उस party से cash मिलता है, तो हम उस party को credit कर देते हैं. तो मैंने यहाँ पर दो example लिए हैं, दो transaction लिखी हैं. cash account debit to RAM's account, cash account debit to sales account. ऐसे case में हम बनाते हैं credit voucher. यानि कि mainly मैं यह बोल सकती हूँ, जब हमें cash receive हो रहा है, तो उस case में हम बनाते हैं credit voucher. cash receive हो रहा है, तो क्यूंकि हम cash को देबिट कर देंगे, और जो चीज़ credit होनी है, उसके लिए हमारा credit voucher बन जाता है. debit voucher कब बनता है? जब हम cash में payment करते हैं. अब मैं यहाँ पर cash payment लिख रही हूँ, तो मैं बार-बार यह चीज़ रिपीट नहीं कर रही, क्यूंकि cash में हमारा सब कुछ include है, चाहे वो check से payment हुआ है, चाहे वो cash में हुआ है, चाहे वो online हुआ है, payment से मतलब. जब हमने payment किया है, तो debit voucher बनता है, और जब हमें receive हुआ है, तो उस time पर credit voucher बनता है, clear है? तो नाम से तुम्हें यह confused होने की ज़रूद नहीं है, बस यह समझ के चलना, cash debit हुआ है, तो दूसरी चीज़ credit होगी ना, तो इसलिए credit voucher बनेगा, और जब हम cash payment करते हैं, तो cash account ह हमारा credit होता है, तो इसका मतलब दूसरी चीज़ debit होगी, तो उस case में debit voucher बनेगा, तो देखो, बनाते कैसे हैं, मैं अगर credit voucher बना कर दिखा हूँ तो, credit voucher कैसे बनता है, बहुत simple है, बस journal entry तुम्हें पता होगी, तो आराम से बन जाएगा, उपर तो देखो, हम अपना ही नाम लिखेंगे, मैं एक नाम ही लेकर चुल रही है, starting से, Messers, Raj and Company, यहाँ पर हमारा address, ठीक है, इसका number आ जाएगा, जो भी हमारा number होगा, date, यह तो चार जीजे हर एक उसमें common ही रही है, ठीक है, अब देखो, मान लेते हैं हमने goods, जैसे मैं यह वाली entry ले लेती हूँ, cash account, debit to sales account, हमने goods से सेल किये तो मुझे उस टाइम पर क्या बनाना है, credit voucher बनाना है, तो मैं यहाँ पर कैसे लिखूँगी, credit, मैं किसको credit करूँगी, अगर हम हमने goods cash में सेल किये थे, तो हमारा cash account debit हुआ होगा, और उस party, उस नाम को मैं credit करूँगी, किसको credit करूँगी, यहाँ पर, goods सेल हुए है, transaction पर depend करेगा, तो मैं यहाँ पर लिखूँगी, credit क्या, sales account, कितनी amount हमने sale की थी, उसका amount आ जाएगा, मान लेते हैं, 10,000 rupees की हमने sales की है तो हम यहाँ पर उसका amount लिख देंगे, बस यहाँ पर हम detail लिख देंगे goods sold for cash, तुमें नहीं लग रहा कि हम journal entry type का कुछ पास कर रहे हैं, और यहाँ पर goods sold for cash, और यहाँ पर उस bill का number होगा, तुमने देखा होगा, जब हम goods से sale करते हैं cash में, तो जो supporting voucher बनाओगा, बताओ वो क्या बनाओगा, मैंने seven तुमें supporting voucher बताए हैं, उसमें से क्या बनाओगा, जब हमने बताओ कौन से हाँपर हमारे पास supporting voucher होगा, नाम बताओ मुझे, हमने goods से sale किया है, in cash, तो कौन से हमने supporting voucher बनाया होगा, cash memo, cash memo, तो accounting के पास ये credit voucher बनाने से पहले cash memo होगा उसके पास, तो cash memo का भी तो कुछ number होगा ना, इस पर भी तो कुछ number लिखा होगा, तो यहाँ पर हम लिख देंगे, wide memo number, क्या है हमारा cash memo number, मतलब हम यहाँ पर उसकी भी detail देंगे, समझ रहे हो तो ये credit voucher क्या है, कुछ भी नहीं है, हम सिंपल इसकी journal entry ही type की पास कर देंगे, मैंने हाँ पर किस बेस पर लिखा credit sales account, तो मैं अगर journal entry पता होगी, तो तुम खुछ से लिख दोगे, अगर हम यह पैसे RAM से receive होते है, तो मैं हाँ पर क्या लिखती, credit RAM से काउंट है, हाँ पर मैं RAM का नाम लिख देती, है ना, बस, इसको close कर देंगे, नीचे भी हम क्या कर देंगे, sign कर देते हैं, sign यहाँ पर दो party के होंगे, एक तो जो इस voucher को बना रहा है, यानि कि accountant के sign, और फिर इसको authorize भी करता है एक बंदा, यानि कि कोई manager होगा, इसके उपर भी कोई बैठा हुआ होगा, इस पर उसके sign होते हैं, ठीक है, accounting vouchers secondary कह सकते हैं, secondary stage पर आ जाता है, primary stage पर तो हमारे supporting voucher ही है, accounting voucher हमारे primary vouchers की help से बनाए जाते हैं, बस इतना है, ठीक है, तो वो cash memo इसके हाथ में था, इसने उसके base पर यह accounting voucher बना दिया, तो मैं लगता है कि double काम हो रहा है, पहले तो वो accounting voucher बना रहा ह उसके बाद में वो journal entry भी पास करेगा, फिर वो क्या करेगा, यह सारे accounting voucher अपने हाथ में रखेगा, इनको देखकर system में journal entry भी पास करेगा, लेकिन आज के लिए काम कोई typical नहीं है, software ऐसे आ गए है कि तुम एक entry पास कर लिए और तुम्हारा उससे सब कुछ बन जाए, तु ठीक है, अच्छा अगर इस case में मैं debit voucher बनाऊं तो मैं कैसे बनाऊंगी, मान लेते हैं मैंने goods purchase कियोंगे in cash, तभी तो मैं debit voucher बनाऊंगी, क्योंकि मेरा हाँ पर cash account credit हुआ होगा, तो debit किया होगा ना मैंने दूसरे account को, तो इसलिए मैं हाँ पर क्या बनाऊंगी, debit voucher बना सेम वही, उपर वाई लाइन तो वही common रहेगी, मैं सवर्स, राजेंट, गंपनी, हमारा address, ठीक है, यहाँ पर उसका number, यहाँ पर date, अब यहाँ पर मैं क्या लिखूंगी, debit, debit में क्या गर रही हूँ, purchase account, अब यह देखो cash voucher है ना, तो मुझे इससे पता चल रहा है, यह स तो मुझे यहाँ पर देखो, किसी दूसरी party का नाम नहीं देना पड़ रहा, बस वो जो हुआ है, जो भी उस transaction में हुआ है, हमने यहाँ पर लिख दिया, purchase account, it means यह cash purchase थी हमारे, ठीक है, इसकी हाँ पर detail दे देंगे, यहाँ उसका bill number है, goods purchased, यहाँ पर हमारा amount आ जाएगा, ठीक है, और यहाँ पर नीचे sign हो जाएगे, इधर हमारे accountant के sign हो जाएगे, और इधर हमारे manager के sign हो जाएगे, manager क्यों लिख रहे हैं, मतलब इसके उपर भी एक authority बैठी होगी ना, जो इनको pass करेगी, हाँ ठीक है, ठीक है, सब कुछ ठीक है, इस तरीक है, ठीक है, तो यह हम supporting accounting vouchers, ठीक है, इसमें अगर मैं आगे चलती हूँ, एक चीज और बता देती हूँ, आज बाकी पार्ट कर देंगे, कल यह हो जाएगा complete, क्योंकि कुछ नहीं बचा है, इसमें बस वही journal entry का base है, और उसके base पर तुम्हें इसमें questions दिये हैं, तो कल को na questions की help से तुम्हें और ठीक है, बस मैं एक चीज और बता देती हूँ, आज, मैंने हाँ पर लिखा था ना कि accounting voucher में हमारे सब, जो cash voucher हैं, वो दो type के होते हैं, एक तो यह हो गया credit voucher, debit voucher, दूसरी चीज मैंने हाँ पर लिखी थी, accounting voucher में जो दूसरा पार्ट है, हमारा को क्या है, non cash vouchers, so जो cash के लावा बाकी जितनी भी transactions हुई होगी, वो सारी हमारी किसमे record की जाती है, non cash vouchers में, ठीक है, इनको transfer vouchers भी बोल देते हैं, कई बार, non cash vouchers, या फिर, transfer voucher भी हम इनको बोल देते हैं, तो देखो मुझे कोई ऐसी entry बताओ, जिसमें cash हमारा debit या credit नहीं हुआ होगा, उसका हम क्या बनाएंगे, non cash voucher बनाएंगे, कोई ऐसी transaction बताओ मुझे, कोई भी बतादो, बहुत सारी ऐसी transaction है, तुम लोगी बताओ, फिर मैं उसी transaction का तुमे non cash voucher बना कर दिखाती हूँ, बोलो, कोई भी बताओ, कोई एक transaction बही, जिसका मुझे non cash voucher बनाना है, इसका भी तो मुझे non cash voucher बनाना पड़ेगा और इसके लिए हमने कौन सा supporting document बनाया होगा, goods sold on credit के लिए, बोलो, कौन सा supporting document बनाओगा, invoice बनाओगा, तो देखो यहां पर मैं non cash voucher कैसे बनाओगी, उपर हम लिख देंगे non cash voucher, या फिर transfer voucher, कुछ भी लिख सकते हैं, ठीक है, इसको देखो कैसे बनाओगी, तुम्हें अगर इसकी journal entry पता है, तो इसको बनाने में कुछ भी नहीं है, वही हमारा नाम यहां पर, उपर वाला format, same है बिल्कुल, address, यह तो याद भी हो गया होगा, तुम्हें number, date, ठीक है, अब देखो इसमें न, दो चीज़े तुम्हें करनी होगी, एक तो तुम्हें debit भी करना पड़ेगा, और एक तुम्हें एक account credit भी करना पड़ेगा, तो क्या तुमने debit किया है, उसको लिख दो, क्या तुमने credit किया है, उसको लिख दो, debit कितना किया है, credit कितना किया है, वो सब लिख दो, अब देखो तुमने good से sale किया है, credit में, ठीक है, मान लेते हैं, उस party का नाम है, श्याम, जिसको तुमने sale किया है, to श्याम, तो क्या तुमने, इसकी बताओ, क्या journal entry पास होगी, किसको debit करोगी, और किस बोलो, इसकी जर्नल एंट्री, गुट से सौर्ट, श्याम एकाउंट, डेबिट टू, sales एकाउंट ये करते हैं, तो debit में हम क्या लिखेंगे, श्याम का एकाउंट हम डेबिट कर देंगे, और credit में हम क्या लिखेंगे, sales एकाउंट, ये वन गया हमारा non-cash voucher, तो देखो non- cash voucher में debit भी तुम्हें लिखना पड़ेगा और credit भी लिखना पड़ेगा, क्यों क्योंकि दोनों चीज़े अलग होंगी, कितने amount से करना है, वो यहां पर amount आजाएगा, मानले थे 10,000 की हमने goods लिए है, फिर यहां पर हम नीचे detail लिख देंगे, वही जैसे हमने उसमें लिख हमारा final total होगा है, यह इसके उपर ही कर देते हैं वैसे तो, और नीचे sign हो जाएंगे हमारे accountant के, और इधर manager के sign हो जाएंगे, तो तुमने अगर एक difference देखा होगा, तो cash voucher और non cash voucher में बस इतना सा ही difference है, cash voucher में हम सिर्फ, अगर cash हमें receive हुआ होगा, तो हम दूसरे account credit करें हाँ बोलो, माम अपमें दूसरे tuition का time हो तुमने को leave करना पड़ेगा, हाँ leave कर दो क्योंकि बस मैं नया कुछ नहीं करा रही है, जो कराया है, इसको ही बता रही हूँ, repeat कर रही है, तो देखो जो हमारा cash voucher में हमने क्या देखा है, कि जैसे हमने cash receive किया, तो हमने उस case में credit vouch बनाया होगा, क्योंकि cash account देबिट हो जाएगा, तो दूसरा account credit होगा, तो हमने credit voucher बनाया, तो उसमें सिर्फ इतना part बना, ये वाला part, ये उपर वाला part नहीं होगा, कौन से वाले voucher में? credit voucher में, जो हमने cash वाले में credit voucher बनाया है, तो उस case में बस इतना part आएगा, और आएगा यह नहीं आएगा लेकिन जब हम नॉन केश वाउचर बनाएंगे तो हमारा डेबिट भी आएगा और क्रेडिट भी आएगा क्योंकि हमें दोनों चीज़े बतानी है तो हम वाउचर को देखकर भी बता सकते हैं कि यह क्या चीज भी है इस ट्रांजिक्शन में हुआ क क्या होगा देखकर भी विञएख़़ क्र मिलारां नॉन चैप्टर को देखकर भी गता सब्सक्राइर को सकते हैं यहेंद के इस चैप्टर वैसे देखा जाए conceptually complete है हमें कुछ questions करने हैं इसके पाच्छे question है कलकी class में हमारा यह पूरा हो जाए ठीक है अभी तक में कोई doubt है तो मुझसे पूछ लो बस यह चैप्टर न रीडिंग वाले टाइप का चैप्टर है जब एक्जाम में जाओ तो उससे पहले न थोड़ा सा ही जिससे स्टार्टिंग नी दिया हुए एक्विशन से पहले ही थोड़ा सा बस रीडिंग ले लो बस और कुछ नहीं है इसमें हमें बस पता होना चाहिए कौन कौन से वाउचर होते हैं उनके नाम हम कौन सा वाउचर कब बनाते हैं बस इतना इसमें sufficient है mcq में तो इस से जादा कुछ पूछा ही नहीं जाएगा इ इतना जो है वो और डीड कर लेना बाकी तो कुछ ऐसा है यह नहीं बाकी बाकी इस चेप्टर में तो मेरे खाल से mcq वगएरा दिये ही नहीं है तो नॉर्मली हर एक चेप्टर में होते हैं कुछ ऐसा है नहीं ना खास ठीक है तो कर लेंगे कलको इसके तीन-चार questions उससे औ बाकी क्लास में नेक्स बाकी हम नेक्स क्लास में करते हैं ठीक है चलो एंड करते हैं भी क्लास बाए बाए